आज की जो ये वीडियो होने वाली है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, खासकर उन लोगों के लिए जो कि नए नए कोडिंग में आए हुए हैं, उनके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है जो Turbo C++ में अपनी कोडिंग को करते हैं, सी लैंग्वेज की कोडिंग को करते हैं। Turbo C++ में बहुत सारे प्रॉब्लम्स भी आते हैं, उनको फिक्स करने के मैं उपाय भी बताऊंगा। इसी के साथ साथ मैं आपको Shortcut Keys बताने वाला हूं जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। हो सके काफ़ी लोग जानते भी होंगे लेकिन काफ़ी लोग नहीं जानते होंगे। तो अगर आप जानते हो तो आप इस वीडियो को स्किप करके यहीं पे जा सकते हो, एंड अगर आप नहीं जानते हो तो इस वीडियो को आप पूरा लास्ट तक देख सकते हो एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी एक प्रॉब्लम और आता है Turbo C++ में, हमारा माउस कभी कभी वर्क नहीं करता है, उसका भी मैं सिंपल सॉल्यूशन बताने वाला हूँ जिसे अगर आप देखोगे तो वाकई में वो काफ़ी कमाल का होने वाला है। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और ये सारा प्रोसेस बताने के लिए मैं चलता हूँ अपने सॉफ्टवेयर पर एंड वहाँ पर मैं आपको चल के बता देता हूँ। अभी हम लोग आ चुके हैं अपने Turbo C++ के फर्स्ट स्क्रीन पे। आप जब भी जाते होगे प्रोग्रामिंग करने, सी लैंग्वेज का कोडिंग करने, तो आपको सबसे पहले ऐसा ही कुछ दिखता होगा। तो सबसे पहले हम लोग एक काम कर लेते हैं, एक छोटा सा प्रोग्राम लिख लेते हैं ताकि रन कराने या फिर कंपाइल कराने में Shortcut Keys जो मैं बताऊँ वो ईजी हो। तो हमने एक छोटा सा प्रोग्राम लिख लिया है। बेसिकली सब ये प्रोग्राम के बारे में जानते होंगे, सबसे पहले हमें यही सिखाया जाता है। तो देखो, सबसे पहले हम लोग ये सीखेंगे कि हमें इसे अगर कंपाइल कराना हो तो कंपाइल कैसे करेंगे। हमें इसमें माउस का यूज़ नहीं करना है, बस सिंपली आपको क्या करना है कि अल्ट प्लस एफ नाइन का यूज़ कर लेना है, जैसे मैंने कर लिया। तो ये देखो यहाँ पे मेरा कंपाइलिंग सक्सेसफुली दिखा रहा है। उसके बाद आप इंटर देना, आपका ये कंपाइल हो जाएगा। एक प्रॉब्लम आपको अक्सर आती होगी Turbo C++ में, जो कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था, उसका भी सॉल्यूशन बताऊंगा कि हमारा कभी-कभी माउस वर्क नहीं करता है। तो उसको सॉल्व करने के लिए कई लोग क्या करते हैं कि अपने कट कर देते हैं, Turbo C++ अपने सॉफ्टवेयर को ही डायरेक्ट कट कर देते हैं। सबसे ईजी ट्रिक मैं आपको बताता हूँ, उसके लिए आपको क्या करना है, आपको दबाना है अल्ट प्लस स्पेस। जैसे ही आप अल्ट प्लस स्पेस दबाओगे वैसे ही आपको सामने दिखेगा रीपेंट डेस्कटॉप। अगर मान लो रीपेंट डेस्कटॉप की जगह ग्रेप या टर्बो असेंबलर दिख रहा है तो आप सिंपली ऊपर चले जाना यहाँ पे रीपेंट डेस्कटॉप पे, बिना माउस के यूज़ किए हुए आप जा सकते हो, जो हमारा एरो बटन है उसकी मदद से। और उसके बाद आपको इंटर दबा देना है, यानी आपको अल्ट दबाना है सबसे पहले तो, और स्पेस बार दबाना है और इंटर दबा देना है, आपका माउस वर्क करना शुरू कर जाएगा। ठीक है, अभी मेरा तो वर्क ऑलरेडी कर रहा था, बट मेरे मुझ मैं भी कभी कभी करता हूँ तो ऐसा प्रॉब्लम आता है। एंड काफ़ी लोगों को मैंने ये कॉलेज में बताया हुआ भी है और काफ़ी लोग जानते हो सके पहले से ही जानते हो, लेकिन मुझे लगता है जहाँ तक कि काफ़ी लोग नहीं जानते हैं और वो अपने सिस्टम से परेशान हो जाते हैं। तो ये सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम है, तो इसे आप बिल्कुल इस तरीके से फिक्स कर सकते हो। बहुत लोग को बहुत लोगों को मिनिमाइज़ करना होता है, तो मिनिमाइज़ करने के लिए एक सिंपल सा शॉर्ट की मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए आपको दबाना है अल्ट प्लस इंटर। देखो ये हमारा मिनिमाइज हो चुका है। अब यहाँ से हम बैकग्राउंड में अगर कोई काम करना चाहें तो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमारा छोटा स्क्रीन दिखता रहेगा। लेकिन अगर इसे हमें फुल स्क्रीन वापस करना है तो अल्ट प्लस इंटर एक बार फिर से दबा दो, यहाँ पे हमारा खुल जाएगा फुल स्क्रीन।
अब देखो कभी-कभी आपको एक प्रॉब्लम आ रही होगी, जब भी आप खोल रहे होगे ना तो कुछ इस तरीके से करते हो, तो फिर आप माउस को अपने ले जाते हो यहाँ पे एरो के पास और एरो के पास दबाते हो तब ये फुल होता है। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको माउस छूने की जरूरत नहीं है। एफ फाइव दबाओ, ये देखो छोटा बड़ा खुद हो जाएगा। एफ फाइव दबाओ, एफ फाइव दबाओ, आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। अब देखो कभी-कभी हमें क्या करना रहता है कि नेक्स्ट पेज पे जाना रहता है। नेक्स्ट पेज पे जाने के लिए आप एफ सिक्स का यूज़ कर सकते हो। देखो अब देखो कभी-कभी हमने दो तीन पेज खोल रखा होता है Turbo C++ में, तो हमें नेक्स्ट पेज पे जाना है। तो नेक्स्ट पेज पे जाने के लिए आप कुछ नहीं करना है, आपको एफ सिक्स यूज़ करना है। देखो एफ सिक्स मैं यूज़ कर रहा हूँ, जैसे मेरे तीसरे पेज में अभी मैं चौथे पे आ जाऊँगा, अभी मैं पाँचवें पे आ जाऊँगा, अभी मैं छठे पे आ जाऊँगा। जितना पेज आपने बनाया है उतना आपका चलेगा। तो कुछ इस तरीके से आप एफ सिक्स से नेक्स्ट कर सकते हो। अब एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि अगर आपको रन कराना है तो आपको माउस की यूज़ बिल्कुल नहीं करना। आपको अगर रन करना है तो आप कंट्रोल प्लस एफ नाइन का यूज़ करो, ये हमारा रन हो जाएगा। देखो जैसे मेरा रन हो गया अनुराग चतुर्वेदी, डायरेक्ट रन हो जाएगा कंट्रोल प्लस एफ नाइन यूज़ करने पे। अब कभी-कभी क्या होता है कि भाई मान लो ये आपको सेव करना है, आपको ये प्रोग्राम, तो आप फाइल में जाते हो, सेव एज पे क्लिक करते हो, नाम रहते हो, ये सब बहुत चीज़ें करते हो, लेकिन आपको कुछ नहीं करना है। एफ टू दबाओ, एफ टू दबाओगे जैसे यहाँ पे आपको दिख जाएगा, उसके बाद आप इंटर दबा दो, आपका प्रोग्राम जो है वो सेव हो चुका। अब चलो मान लो मैंने ये प्रोग्राम लिखा हुआ है, अब मुझे इस प्रोग्राम को कॉपी करना है। तो कॉपी करने के लिए आप माउस का यूज़ करोगे, ऐसे मान लो भी इसे कॉपी करना है तो इसे कॉपी करोगे। अब यहाँ से कॉपी कैसे करोगे, यहाँ पे कॉपी करने में प्रॉब्लम हो जाएगी, तो कुछ नहीं करना है इसके लिए भी। इसके लिए भी सिंपली आपको कंट्रोल प्लस इंसर्ट दबाना है, कंट्रोल प्लस इंसर्ट को एक साथ दबाओ, यहाँ पे ये आपका कॉपी हो चुका है। अगर आप नहीं, आपको दिखेगा नहीं, लेकिन यहाँ पे ये आपका कॉपी हो चुका है। मान लो अभी मैंने यहाँ पे कॉपी तो कर लिया, अब मैं आपको कैसे दिखाऊं कि ये कॉपी मेरा हो चुका है, तो चलो इसको मैं बताता हूँ पेस्ट करके। तो पेस्ट करने के लिए आप शिफ्ट प्लस इंसर्ट का यूज़ कर सकते हो। तो मान लो यहाँ पे मैं शिफ्ट प्लस इंसर्ट का यूज़ किया, देखो जो मैंने कॉपी किया था वो यहाँ पे मैंने पेस्ट भी कर दिया, ठीक है। अब मान लो कभी कभी क्या होता है कि हमें कॉपी की जगह कट करना रहता है, मान लो ये पूरा हमें कट करना है, कट करना है, चलो इसे हम लोग एक काम करते हैं, ये हमें पूरा कट करना है, तो उसके लिए शिफ्ट प्लस डेल का आप लोग यूज़ करो। शिफ्ट प्लस डेल का आप जैसे यूज़ करोगे ये पूरा कट हो जाएगा। अब फिर से हम लोग इसे पेस्ट करके देखते हैं पेस्ट होता है कि नहीं। तो उसके लिए जैसा कि मैं बताया कि शिफ्ट प्लस इंसर्ट का आपको यूज़ करना है, ये देखो हमारा पूरा प्रोग्राम पेस्ट हो चुका है। ये आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगा कॉपी पेस्ट के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोग कंफ्यूज होता है कि इसे हम लोग कॉपी कैसे करें, पेस्ट कैसे करें, तो यहाँ से आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो। तो मान लो कभी कभी ऐसा प्रॉब्लम आता है कि जैसे हम कुछ खोल रहे हो और कुछ ऐसा खुल जाता है, जैसे मान लो मैंने प्रोजेक्ट पे गया, मैं ओपन प्रोजेक्ट ऐसे कर दिया, तो कभी-कभी यहाँ से क्या होता है कि कट करने का ऑप्शन नहीं दिख रहा है। मान लो भाई मैं बंद कैसे करूँगा मैं, मुझे अगर इसे बंद करना है तो यहाँ से कैंसिल वगैरह बहुत लोग करते हैं। मान लो कुछ ऐसा कभी-कभी खुल जाता है कि मतलब पता नहीं चलता कि करना क्या है हमें, ठीक है। मान लो यही खुल गया, अब यही खुलने के बाद क्या होता है, बहुत सारे लोग को जानते होंगे लेकिन बहुत सारे नहीं जानते हो। अगर आपको मेन बैक आना है तो बैक करने के लिए आपको ई एस सी का यूज़ करना है, बस सिंपली आप बैक आ जाओगे। ई एस सी दबाओ आप बैक आ जाओगे। अगर कुछ भी उल्टा पुल्टा अगर आपका खुल गया है तो आप ई एस सी दबाओ, यहाँ पे आपको पता चल जाएगा। अगर आपको हेल्प चाहिए तो एफ वन दबाओ, एफ वन पे आपका पूरा हेल्प आ जाएगा, जो भी आपको हेल्प चाहिए वो दबा सकते हो। उसके बाद ई एस सी दबाओ, आपका जो हो जाएगा। नीचे आप लोग देख सकते हो, नीचे हालांकि बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई भी है, यहाँ पे आप लोग देख के पढ़ भी सकते हो, लेकिन मैं बता देता हूँ फिर भी।
अब ज़्यादा चीज़ें तो नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें और बची हुई हैं जो कि मैं बता देता हूँ। चीज़ और देख लो लास्ट में, मान लो हमें अपना turbo C plus plus close करना है, ठीक है, ये पूरा ऐसे खुला हुआ है, हमें क्लोज करना है, तो हम इसे क्लोज कैसे करेंगे? तो उसके लिए आपको क्या करना है, अल्ट दबाना है और उसके बाद एक्स दबाना है। अल्ट प्लस एक्स जैसे ही आपको दबाओगे यहाँ पे दिखाएगा भैया सेव है सेव नहीं है, तो आपको जो करना है नो करना है यस कर दो। यहाँ पे मैं इंटर दबा देता हूँ, इंटर दबाने के बाद यहाँ पे फिर से इंटर दबा देता हूँ और यहाँ पे हमारा Turbo C plus plus जो है वो क्लोज हो चुका है। बहुत सारे लोगों से क्लोज भी नहीं होता है तो वो ऐसे ही छोड़ के चले जाते हैं। तो ये सिंपल तरीका है जहाँ से आप इसे क्लोज कर सकते हो। और यहाँ पे मैंने जो प्रोग्राम सेव किया था वो देख लेते हैं मेरा सेव हुआ था कि नहीं। तो देखो ये प्रोग्राम मैंने सेव करके रखा हुआ था, जो कि मैंने आपको बताया था कि आप डायरेक्ट सेव कर सकते हो एफ टू की मदद से। तो देखो ये वो, वो यहाँ पे सेव भी हुआ हुआ है और यहाँ पे मेरा सेव पड़ा हुआ है। तो ये कुछ शॉर्टकट ट्रिक ऐसे थे जो कि आपको जानने चाहिए अगर आप सी प्रोग्राम का यूज़ कर रहे हो। नेक्स्ट वीडियो आप लोग comment करके जरूर बता सकते हो कि किस टॉपिक पे चाहिए, किस टाइप की चाहिए, तो मैं लाने की कोशिश करूंगा, पूरा पूरा कोशिश करूंगा कि आपको उस टॉपिक पे नेक्स्ट वीडियो दिया जाए। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब कर देना इस चैनल को, लाइक करना इस वीडियो को। ये जितने भी मैंने आपको शॉर्टकट्स की बताया है, ये वीडियो देखने के बाद आप मुझे Instagram पे मैसेज कर देना। Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं आपको पीडीएफ वहाँ पे सेंड कर दूंगा जिसमें सारे शॉर्टकट जो भी की होंगे वो वहाँ पे लिखे होंगे। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।